हेलो फ्रेंड, इस वीडियो में हम बात करेंगे aajmi scholarship 2021-2022 के बारे में। aajmi scholarship 2021-2022 का नोटिस आ गया। आपको किस डेट से स्कॉलरशिप फॉर्म फिल करना है, लास्ट डेट क्या है, कौन कैंडिडेट इसमें फॉर्म फिल कर सकता है, ऑल इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में हम बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन दबाएं ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट मिलती रहे। aajmi scholarship जो आपके Alumni स्टूडेंट हैं, यानी आपकी जो सीनियर स्टूडेंट है जो पास आउट हो गए हैं, वे अपनी सैलरी में से कुछ डोनेशन देते हैं जिससे बच्चों को बेनिफिट मिल सके, जिससे स्टूडेंट जो है पढ़ाई कर सके, उन्हें बेनिफिट मिल सके। Alumni कमेटी है वो आपको स्कॉलरशिप देती है। aajmi scholarship स्कीम 2021-2022, अगर आपको नोटिस चेक करना है तो इस पर क्लिक करना है। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप डायरेक्ट जो है चेक कर सकते हैं। जैसे आपने क्लिक किया आपका जो है नोटिस डाउनलोड होकर आ गया है। इस पर ओपन पे क्लिक कर दीजिए। जैसे आपने ओपन पे क्लिक किया आपके सामने नोटिस डाउनलोड होकर आ गया है। Alumni associate of Jamia Millia Islamia gate number 18 पे इनका ऑफिस है। ये हेल्पलाइन नंबर है, आप इस पे कॉल करके हेल्पलाइन किसी भी तरह की आपको हेल्प चाहिए तो यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। ये इनकी ईमेल आईडी है, इस वेबसाइट पे जाके आपको फॉर्म फिल करना होगा। Notice aajmi scholarship 2021-2022 online application form are invite from the regular student of diploma UG PG course of Jamia Millia Islamia of award for aajmi scholarship of in academy section 2021-2022 scholarship diploma candidate, under graduate, post graduate candidate जो है फॉर्म फिल कर सकते हैं। वो कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकते हैं जो अदर स्कॉलरशिप नहीं ले रहे हैं, जैसे या फिर अदर स्कॉलरशिप में फॉर्म फिल किया है तो वो कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकता है, क्योंकि आपको अभी स्कॉलरशिप नहीं मिली है। अगर कोई कैंडिडेट स्कॉलरशिप ले रहा है, यूजी स्कॉलरशिप या अदर स्कॉलरशिप उसे मिल गई है, तो वो कैंडिडेट फॉर्म फिल नहीं कर सकता। इस वेबसाइट पे जाके जो है वो फॉर्म फिल कर सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहाँ से आपको दिखा देंगे किस तरीके से आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म जो स्टार्ट होंगे 1 मार्च 2022 से फॉर्म स्टार्ट हो जाएंगे। लास्ट डेट 11 मार्च 2022 है। इससे पहले पहले आपको जो है अपना फॉर्म फिल करना होगा, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप फॉर्म फिल कर दीजिए।
आपको इन डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी फॉर्म फिल करते हुए। Document requirement, copy of last exam marksheet, आपने जो लास्ट में एग्जाम पास किया उसके आपके पास मार्कशीट होनी चाहिए। Copy for admission fees slip, आपने जब एडमिशन लिया था उस टाइम आपको एडमिशन फीस स्लिप दी होगी, आपके पास एडमिशन फीस स्लिप होनी चाहिए। कॉपी फैमिली इनकम सर्टिफिकेट, आपके पास इनकम सर्टिफिकेट होना चाहिए। थ्री डॉक्यूमेंट की आपको ज़रूरत पड़ेगी, थ्री डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए। वो कैंडिडेट फॉर्म फिल कर सकता है जिनके पास ये थ्री डॉक्यूमेंट होंगे। अगर आपको किसी भी तरह की क्यूरी है या कोई क्वेश्चन है तो आप इस इन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। Jamia alumni की जो प्रेसिडेंट है वो शिफाउर रहमान खान है, वाइस प्रेसिडेंट जो है मोहम्मद फराज खान है, सेक्रेटरी जो है वो बदर आलम है, जॉइंट सेक्रेटरी जो है मोहम्मद दानिश है। अगर आपको किसी तरह की क्यूरी है या कोई क्वेश्चन है तो आप इन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। आपको 1 मार्च 2022 से फॉर्म किस तरह फिल करना है, सबसे पहले आपको aajmi scholarship की वेबसाइट पर आना होगा। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से जाके आप डायरेक्ट फॉर्म फिल कर दीजिए। जैसे आप लिंक पे क्लिक करोगे आपके सामने इस तरह की स्कैन विजिबल हो जाएगी। यहाँ से आप aajmi scholarship scheme 2021-2022 यहाँ से आप नोटिस देख सकते हैं, नहीं तो आपको सिंपली नीचे आना है। जैसे आप नीचे आओगे यहाँ पे आपको ऑल इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, सिंपली आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगी scholarship form 2021-2022 student apply for scholarship, इस लिंक पे आपको क्लिक करना है। 1 मार्च 2022 से ये लिंक जो है अपडेट हो जाएगी। इस पे लिंक पे जाके आपको जो है फॉर्म फिल करना है। फॉर्म कैसे फिल करना है स्टेप बाय स्टेप इस पर हम वीडियो बना देंगे। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं फॉर्म कैसे फिल करना होगा आपको। आपके जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे यहाँ पे ही वो लिस्ट आएगी। इस तरह से आपकी जो शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट होंगे 2021 की है। इसी तरह से आपकी जो है 2022 की शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट से रिलेटिव आपको कोई भी इंफॉर्मेशन हो तो प्लीज़ हमें कमेंट कर सकते हैं या फिर आप हेल्पलाइन नंबर पे भी कॉल कर सकते हैं। Thank you.